चुलिया का बेटा कूकू नदी पर बैठा हुआ था कि वहां कवे का बेटा जगुकावा आ जाता है ये नदी मेरे घर के पास है इसलिए ये नदी मेरी है तुम जाओ यहां से ममा कहती है ये जंगल सबका सांजा है फिर मैं क्यों जाओ यहां से तू ऐसे नहीं समझेगा, मैं अभी अपनी मम्मा को बुला कर लाता हूँ, वो पूछे की तुझे? जगु कवा भाग कर अपने घर जाता है और अपनी मम्मा से कहता है मम्मा मम्मा, वो जड़िया का बेटा कुकु है ना, नदी पर पानी पी रहा था मैंग्या, तूस ने मुझे पानी नहीं पीने दिया और मुझे गंदी-गंदी गालियां भी देता है जगु अपनी मम्मा से ऐसे जूट बोलता है उसकम जोर जड़िया के बेटे की इतनी हिम्मत है के मेरे बेटे को ऐसे कहे मम्मा, मम्मा, आप उसे मारें, वो नदी पर बेटा हुआ है गोरी कवी जगु को साथ लेकर नदी की तरफ जाती है कुकु बेटा, आप यहां बैठे हो, और मैं आपको घर में ढून रही थी मम्मा, मैं अपनी दोस्त सुनीता तित्ली से बातें कर रहा था आइंती, हम यहां बैठे हुए थी, के एक छोटे कवी ने आकर कुकु से लड़ाई शुरू करती गोरी कवी भी गुसे में वहां आ जाती है बद सूरत बुरे चुडिया के बच्चे, तुझे तो मैं देखती हूँ ऐसे कहते हुए गोरी कुकु को माणने के लिए आगे भड़ती है मगर कुकु की ममा रानो चुडिया कुकु के सामने अपने पंक फिलाया जाती है गोरी रुको, क्यो मेरे बेटे को मानने जा रही हो, मेरे बेटे ने तेरा क्या बिगाड़ा है दूर हो जाओ चडिया मैं छोड़ूंगी नहीं से तुम पंक तो लगाओ मेरे कुकु को मैं तुम्हारे पंक कार दूँगी चडिया थी तो कमजोर मगर अपने बेटे की खातिर वो गोरी कवी तो क्या पूरे जंगल से लड़ सकती थी गोरी चडिया पर कम लाती है और चडिया भी आगे पे खुद में बचाती है दोनों में नड़ाई होती है अगर गोरी दो लगाती तो चडिया भी कम लाती वो भी आज पूरा मुकाबला खर रही थी मैं मैं देख लूँगी मैं तुम दोनों मा बेटे को देख लूँगी तरपा तरपा कर मारूँगी मैं तुम दोनों को गोरी अपने जग्कू को लेकर वहां से चली जाती है चिल्या भी अपने बेटे को घर ले जाती है ममा सोरी ये सो मेरी वज़ा से हुआ मगर सच मैंने तो जुको कुछ भी नहीं कहा था मुझे समालूम है बेटा मैंने सारी जिंदिकी इन कवों से डर डर कर गुचार दी मगर मैं इन्हें अपने बेटे के पास भी नहीं आने दूंगी कुको बहुत डरा हुआ था वो अपने मां के साथ लिपट कर सो जाता है अगर मैं वहां होता तो मैं उन दोनों मा बेटे को जान से मार देता मारना तो है कालू मारना तो है उन्हें अब मैं छोड़ूंगी नहीं उन्हें हम्, वो मरेगी, वो चिडिया और उसका बेटा मेरे हातों से मरेंगे दूसरे दिन कालुकवा जंदल से जा रहा था कि वो देखता है कि एक जगा शिकारी दाना बखे रहा है हम्, शिकारी भी है, दाना भी और शिकारी के पास बंदूख भी इसका मतलब चुडिया को मारने का प्लैन त्यार है डुस्ट कालुकवा चुडिया के पास चाहता है चुडिया बेहन कल जो गोरी ने कहा मैं तमसे उसकी माफी मांगता हूँ मैं बहुत शर्मिन दाहूं तमसे कालुकवा ऐसे नाटेक करता है सवे भेया मेरा कूकू तो नदी पर बैठा अपनी दोस्ति कितली से बातें कर रहा था क्यों मा बेटे ने आकर लडाई शुरू कर दी मैं अपने बेटे को पिड़ता कैसे देख सकती थी छोड़ो इन बातों को अच्छा तुम ऐसा करो बेरी के पेड़ के पास दाना है मैं भी वहां से ही दाना लेकर आया हूँ तुम भी जाकर वहां से दाना ले आओ आपका बहुत भहुत धन्यवाद कालू भीया मैं भी अभी दाना लेने ही जा रही थी फिर कालू कववा थोके से चिडिया को शिकारी के लगाए हुए जाल की तरफ भेज देता है अब चिडिया को लगेगी गोली और वो भी बंदूक की कालू भी चुप चुप कर पीछे जाता है कुछ सोचे बिना चिडिया बेरी के पेड़ के पास जाती है और वहां जाकर दाने लेने लगती है जारियों में चुपा हुआ शिकारी निशाना सीधा करता है एक ठासी आवाज आती है और गोली ममा चिडिया का सीना चीरते हुए निकल जाती है ममा चिडिया दूसरी सास भी नही लेती और मर जाती है एक बार तो कालू भी डर जाता है मगर उसके इंतकाम की आग उसे फिर से खुश कर देती है मार गई, मार गई, मेरी और मेरी पतनी की दुश्मन मार गई कालू खर जाता है सौंप भी मार दिया और लाठी भी नहीं तूटने दी मैंने चुडिया को शिकारी के हाथों से मरवा दिया है गौरी तो जो थोड़ी देर पहले आवा आज आई थी वो चुडिया को गोली लगने की थी हाँ, मार गई छोटी चुडिया और अब उसका बेटा मरेगा फोक से मैं देखता हूँ कौन से जोग देता है उसे कुकु, कुकु बेटा, आपकी ममा को शिकारी ने मार दिया है ये सुनकर छोटे कुकु का दिल फट जाता है उस छोटी सी जान पर ये खबर कहर बन कर तूट दी है मा, तोते अंकल, कहा है मेरी मा शिकारी मार कर उसे साथ ले गया है कुकु बहुत रोता है, वो बहुत रोता है मगर अब उसकी ममा कब लोट कर आने वाली थी वो सारी रात रोता है और अपनी ममा को याद करता रहता है कोई भी उसका दुख बांदने नहीं आता सुबहा हो जाती है और वो उस जगा जाता है जहां वो सुभा सवेरे हर रोज अपनी मा के साथ आया करता था मा, मा, लीच एक बार मुझे आकर मिल जा, ममा, आप मुझे बहुत लादा रही है ममा, मुझे से आखरी बात तो कर लो मर गई है, वो तो तुम्हे छोड़ कर बहुत दूर चली गई है अब कौन बचाएगा तुझे मेरे हाथों से गोरी कवी एक डंडा लेकर कूकू की दरफ भड़ती है कूकू अपनी जान बचा कर भागता है अंकल, अंकल दोते, वो कवी मेरे पीछे लगी है प्लीज, प्लीज मुझे बचा ले मैं उस जालिम कवी से लड़ाई नहीं कर सकता वो बहुत ताकतवर कवी है, वो मुझे नहीं छोड़ेंगे कहां गया, वो कहां गया है उधर तोते के घर की तरफ गया है वो कालू भी आ जाता है और वो दोनों पती-पतनी इंतकाम की आग में जलते हुए छोटे कुकु के पीछे जाते है अंकल, अंकल कवी कोवी को अपने तरफ आते हुए देखकर कुकु फिर से भागता है वो पहाड़ों की तरफ चला जाता है मौसी, मौसी चेल, मुझे बचा ले मेरी मा नहीं है वो कवे मुझे मार देंगे कल तुम्हारी ही मा को शिकारी ने मारा है ना हाँ, हाँ कल मेरी ममा को ही शिकारी ने मारा था चेल तो खुद बहुत जालिम थी मगर उस छोटे मासूम बच्चे पर चील को दिया आ जाती है मैं तो समझती थी कि मैं ही जालिम हूँ मगर मुझसे भढ़कर भी जालिम अभी है मेरे पीछे छुप जाओ बेटा मुझे अपनी माही समझो कवा और कवी भी पहुंचाती है चील दी या इसे खुद खालो या फिर इस चड़िया के बच्चे को हमारे हवाले कर दो के इसकी मा नहीं है न इसका पिता नहीं है न इसलिए तुम इस पर जलम कर रहे हो मगर मैं तुम्हें ऐसा नहीं करने दूंगी इसे तो हम मार के ही दम लेंगे तो फिर मुकाबला करो चील आगे भड़ती है और एक ही वार में गोरी कवी को चीर देती है और फिर कालू कवे को अपने पंजों से उठा कर पत्थर पर दे मारती है वो दोनों कवे मर जाते है बेटा मैं आपको मा का प्यार तो नहीं दे सकती मगर शाय तुम्हें बचा लेने से मेरे पाप थोड़े कम हो जाए आज से तुम मेरे पास ही रहोगे मैं मा हूँ तुम्हारी और मैं रक्षा करूंगी आपकी फिर कुकु चील ममा के गले लग जाता है और कावे अपने इंतकाम की आग में चलकर खुद ही मर जाते हैं प्यारे दोस्तों इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि जो किसी दूसरे का बुरा करता है अंत में उसका अपना ही बुरा होता है और प्यारे दोस्तों इस कहानी को